नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं OMH News. Loksabha चुनाव खत्म हो चुके हैं और संसद का 18वां सत्र शुरू हो गया। Loksabha की 18वीं सत्र की शुरुआत हुई राष्ट्रपति के अभिभाषण से। 280 सांसदों ने शपथ ली, प्रोटेम्प्ट स्पीकर ने आज शपथ दिलाई। ये Loksabha चुनाव सबके लिए विन विन पोजीशन जैसा रहा, जहां सत्ता पक्ष को जनता ने यह कह दिया कि आप निरंतर और स्थिर सरकार चलाइए, लेकिन जवाबदेही सबकी होनी चाहिए, आपके फैसलों में समावेशन होना चाहिए, आपके फैसलों में एक आम सहमति होनी चाहिए। तो वहीं विपक्ष को जो जनादेश दिया वो जनादेश इस रूप में था कि आपको हम जवाबदेह बना रहे हैं कि आप सरकार को जवाबदेह बनाएं रोजगार के मुद्दे पर, महंगाई के मुद्दे पर, किसानों के मुद्दे पर। तो इसलिए कह सकते हैं कि ये जो चुनाव है ये चुनाव सबके लिए विन विन पोजीशन रहा। जहां एनडीए और BJP ने इस जनमत को स्वीकारा, नतमस्तक होकर स्वीकारा, तो वहीं Congress और विपक्षी दल अहंकार में लहालोट हो गए। एक ऐसा अहंकार कि मानो कि वह सत्ता पा गए हों, एक ऐसा अहंकार कि मानो कि वो जो संविधान बदलने का आरोप BJP पर लगा रहे थे ये लोग खुद ही ना कर दें, एक ऐसा आरोप कि लग रहा हो कि राजा ने किसी दुश्मन देश पर विजय प्राप्त कर ली। लोकतंत्र में जनमत जनार्दन है, क्योंकि जनमत जनता से आता है। जनता ने बताया कि PM Modi के नेतृत्व पर उनको भरोसा है, इसलिए एनडीए को दो सौ तिरानवे, तो वहीं विपक्ष को यह ड्यूटी दी कि आप जवाबदेही कैसे तय करेंगे, इसलिए आपको दो सौ पैंतीस। इन सबके बीच सबसे ज्यादा खुशी मिली Congress को, क्योंकि जो Congress अपने समापन की ओर बढ़ चली थी, जो Congress रसातल की ओर लगातार जा रही थी, जो Congress अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही थी, जो Congress चौवालीस बावन के बाद उसको यह डर लगने लगा था कि कहीं 24 पर ना सिमट जाए, जनता ने उस Congress को भी 99 का आंकड़ा दिया कि आप एक मजबूत प्रतिपक्ष की भूमिका में रहें। और लोकतंत्र दर्शकों, पक्ष और विपक्ष दोनों के आपसी समन्वय से ही चलता है। लेकिन Congress तो ठहरी Congress, Congress के भीतर आपसी जूतम पैजार मचा हुआ है। Congress के भीतर नेता एक दूसरे को धूल धसरित करने में लगे हैं। जो Congress ये कह रही है कि एनडीए की सरकार बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाएगी, उस Congress के प्रदेश प्रदेश में हालत ऐसी है कि वो अगला चुनाव एकजुट होकर लड़ पाएगी कि नहीं, इस पर भी संशय के बादल छाए हुए हैं। इस साल महाराष्ट्र और हरियाणा दो प्रमुख राज्य हैं जहां पर चुनाव होने हैं। दोनों ही जगह BJP गठबंधन की सरकारें हैं और सत्ता परिवर्तन के लिए Congress और विपक्षी दल संघर्षरत हैं। लेकिन जहां हरियाणा में Congress को पांच सीट और महाराष्ट्र में Congress लगभग तेर सत्रह में से तेरह सीटों पर विजय हुई, सत्रह पर लड़ी, तेरह पर विजय हुई। इन दोनों ही राज्यों में Congress के भीतर आपसी जूतम पैजार चरम पर पहुंच चुका है। सबसे पहले आपको मैं बताता हूं महाराष्ट्र से जो डाटा निकल कर आ रहा है दर्शकों, महाराष्ट्र Congress पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं है। अगर सूत्रों के मुताबिक बात करें तो पार्टी में संकट के बादल मंडरा रहे हैं। लगभग 16 Congress नेताओं ने पार्टी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे को बैठक के लिए चिट्ठी लिखी है। 16 महाराष्ट्र Congress के नेता बैठक के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे से समय मांग चुके हैं दर्शकों, और 16 जून को चिट्ठी लिखी गई। चिट्ठी में मुंबई में संगठन के जो ढांचा है, संगठनात्मक ढांचा, उस पर ध्यान केंद्रित करने, पार्टी कार्य कार्यकर्ताओं के बीच समन्वय बढ़ाने और रणनीतिक सिफारिशों और प्रस्तावों के बारे में चर्चा करने की बात की गई है। लेकिन ये बात तो वो है जो सार्वजनिक की गई। लेकिन दर्शकों, अगर सूत्रों की माने तो सूत्रों का कहना है कि वरिष्ठ नेताओं का एक दल चाहता है कि पार्टी नेतृत्व वर्षा गायकवाड़ को मुंबई Congress के प्रमुख पद से हटा दे। चिट्ठी पर वरिष्ठ नेता Congress के चंद्रकांत हंडोरे, सीडब्ल्यूसी सदस्य और महाराष्ट्र Congress के कार्यकारी अध्यक्ष आरिफ नसीम खान और महाराष्ट्र Congress के कोषाध्यक्ष डॉक्टर अमरजीत मनहास ने भी हस्ताक्षर किए हैं। दर्शकों, अब आप समझिए कि इतने बड़े-बड़े लोगों ने Congress प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे को लिखा कि भैया वर्षा गायकवाड़ को हटाइए। और ये एक राज्य की बात नहीं है, आपको दूसरी जगह ले चलते हैं। सीधा महाराष्ट्र तटीय क्षेत्र से मैदानी क्षेत्र हरियाणा में और हरियाणा में क्या है कि भूपेंद्र सिंह Hudda को लेकर Congress के भीतर, हरियाणा Congress के भीतर भीतरी टकराव चरम पर पहुंच गया है। और कल कुलदीप शर्मा को जब शपथ दिलाई जा रही थी और आज कुलदीप शर्मा को कसम कल मैंने आपको बताया था खिलाई जा रही थी कि आप Congress छोड़ के नहीं जाएंगे, तो आज कुमारी शैलजा भूपेंद्र सिंह Hudda पर भड़क उठी। इस शैलजा ने Hudda को निशाने पर लिया और शैलजा ने कह दिया कि भैया Hudda के नेतृत्व में ज्यादा उम्मीद ना रखी जाए। आप ये समझिए कि शैलजा ने कहा, क्या कहा कि शायद हाईकमान या फिर राज्य के प्रभारी को जमीनी स्थिति का ठीक से मालूम नहीं था, तभी हमें 8 से 10 सीटें मिल सकती थी, लेकिन नहीं मिली, हम 5 पर आकर सिमट गए। और ये पूरा दर्शकों चुनाव भूपेंद्र सिंह Hudda, हरियाणा में भूपेंद्र सिंह Hudda के नेतृत्व में ये पूरा चुनाव लड़ा गया। कुमारी शैलजा का बयान अपने आप में इस बात को बताता है कि Hudda हवा हवाई बात करते रहे, जिसकी वजह से बड़ा नुकसान, अगर कुमारी शैलजा की बातों में दम है तो बड़ा नुकसान उन्हें Congress को, हरियाणा Congress और Congress को उठाना पड़ा है। लेकिन जिस तरह का आपसी जूतम पैजार मचा हुआ है Congress के भीतर, ये कहीं ऐसा ना हो कि, अ, Loksabha की 99 सीटों में इतना फूल के तुम्मा हुई Congress राज्यों में फिर से मुंह की ना खा जाए, जैसे हमने राजस्थान देखा, मध्य प्रदेश देखा और छत्तीसगढ़ देखा, वैसी ही चीजें अब यहां पर महाराष्ट्र और हरियाणा में भी Congress में देखने को मिल रही है। अब क्या होगा ये तो चुनाव और चुनाव के बाद परिणाम बताएंगे। इस रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए OMH News के साथ। धन्यवाद।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।